Hey guys, my name is Virendra Singh, welcome to this YouTube channel. Hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। इस वीडियो में बातचीत करने के लिए मैं एक टॉपिक पे जुड़ा हूँ, लेकिन first of all congratulations to all dear learners जिन्होंने जेआरएफ क्वालिफाई किया है and all the very best for your future. JRF qualify करने के लिए आपने जो मेहनत करी थी, आखिर वो मेहनत रंग लाई है और आपने जेआरएफ क्वालिफाई भी किया है। इसके लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ और आप इसी तरीके से अपनी लाइफ में बेहतर करते रहें और आगे बढ़ते रहें। आज एक छोटे से मुद्दे पे बात करने के लिए मैं जुड़ा हूँ। ऑल्दो इससे रिलेटेड मैं एक बार पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से मैं बात करना चाहता हूँ फिर उसी टॉपिक पे। याद रहे कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ एक इंसानियत के नाते एक अपनी बात रखना चाह रहा हूँ। इसमें हो सकता है कि कई लोग इस बात से एग्री करेंगे और कई लोग बात मेरी बात से, कई लोग जो है मेरी बात से डिसएग्री भी कर, कर सकते हैं। तो अगर आप एग्री करते हैं तो इसको शेयर और लाइक करके आप आगे भी बढ़ा सकते हैं, और डिसएग्री करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता भी सकते हैं कि आपको क्या बात पसंद नहीं आई। लेकिन फिलहाल के तौर पे मैं सिर्फ एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ उन सभी स्टूडेंट्स या उन सभी लोगों के साथ जिन्होंने एक बार जेआरएफ क्वालिफाई कर लिया है और दोबारा जेआरएफ के लिए अपीयर हो रहे हैं। याद रहे कि मैं उन लोगों के लिए नहीं बोल रहा हूँ जो लोग एलएस क्वालिफाई किए, क्योंकि जो लोग एलएस क्वालिफाई कर चुके हैं वो जेआरएफ के लिए अगर रीअपियर होते हैं तो ये एक जेन्युइन और एक सही बात लगती है। लेकिन जो ऑलरेडी एक बार जेआरएफ क्वालिफाई कर चुके हैं और दोबारा फिर से जेआरएफ देने के लिए जो है या जेआरएफ के लिए अपीयर होते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है कि कुछ ऐसे जेन्युइन या ऐसे जो कह सकते हैं कि कैंडिडेट जो कई बार मेहनत करके कुछ मार्क्स से रह जाते हैं, उनका क्वालिफिकेशन हो सकता था। अब इसके पे आप आर्गुमेंट दे सकते हैं कि मैंने दूसरे का ठेका ले रखा है या मैंने जो है CSIR तो हमें नहीं रोकता। मैं इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि CSIR ने कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया है कि आपको एक बार जेआरएफ देना है, दो बार देना है, तीन बार देना है, आप जितनी बार चाहे उतनी बार जेआरएफ को दे सकते हैं। लेकिन इंसानियत के तौर पे अगर आप सोचिए कि क्या सच में ये एक सही अप्रोच है या क्या सच में इससे आपको कोई भी एक तनिक फ़ायदा मिलता है सिर्फ थोड़ी देर के सुकून या थोड़ी देर के खुशी के अलावा। और ऑलरेडी जब आप एक बार खुद को जेआरएफ क्वालिफाई कर चुके हैं तो आप ये खुद को प्रूव कर चुके हैं कि आप, जैसे सिंपल शब्दों में बोला जाए कि अगर कोई एक इंसान एवरेस्ट पे एक बार चढ़ाई कर लिया है तो ये बात साबित हो चुकी है कि वो एवरेस्ट पे चढ़ सकता है। बार बार चढ़ के इसे प्रूव करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। लेकिन स्टिल आप खुद को अगर प्रूव करने के लिए जेआरएफ के एग्जाम को रीअपियर करते हैं तो मुझे ये एक बेतुका लॉजिक के अलावा कुछ नहीं लगता। एंड अगर किसी को ऐसा लगता है कि मैं जो है रैंक इंप्रूव कर सकता हूँ तो रैंक का भी कोई बेसिक मुद्दा जो है मुझे नहीं नज़र आता, क्योंकि जेआरएफ में रैंक का कोई लेना देना होता नहीं अनटिल एंड अनलेस अगर आप टॉप ट्वेंटी या टॉप टेन में नहीं है तो। क्योंकि टॉप ट्वेंटी या टॉप टेन के जो लर्नर्स होते हैं रैंक वाइज उनको एसपीएम फेलोशिप के लिए इनवाइट किया जाता है। ऑल्दो सभी को एसपीएम फेलोशिप मिलती नहीं है, उनमें इंटरव्यू होता है और जो सेलेक्टेड होते हैं उन्हें ही मिलता है। और एसपीएम फेलोशिप और जो नॉर्मल जेआरएफ फेलोशिप होता है उसमें भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अप्रॉक्सीमेटली फाइव थाउजेंड का जो डिफरेंस है वो आपको देखने को मिलता है। बट स्टिल अगर आप जेआरएफ के फेलोशिप की बात करें, मैं दो तीन मुद्दों पे बात करता हूँ। सबसे पहले जो लोग रीअपियर हो रहे हैं और आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं कि नहीं मुझे जो है अपीयर होना है, मेरी बात एक तरीके से समझने की कोशिश करिएगा कि जेआरएफ आपको कोई क्या बेसिक तौर पे क्या प्रोवाइड करता है। जहां तक मेरा नॉलेज या मेरा सेंस कहता है कि जेआरएफ एक बेसिक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है CSIR, जिससे आप जूनियर रिसर्च फेलोशिप के तौर पे कुछ फेलोशिप अमाउंट पा सकते हैं। और ये फेलोशिप आपको रिसर्च करने के लिए प्रोवाइड की जाती है, आइदर इंडिपेंडेंट रिसर्च या आप पीएचडी के तौर पे भी इसको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये रिसर्च आप एक बार अगर आप एक्टिवेट करते हैं तो दोबारा का जो आपका क्वालिफाइड जेआरएफ है वो किसी कह सकते कि वेस्ट के अलावा और कुछ रह नहीं जाता। अगर आप एक बार जेआरएफ क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको उतना ही फेलोशिप मिलेगा जितना आपको दो बार करने पे भी मिलता है। तो दो या तीन बार करने से आपका फेलोशिप अमाउंट तो बढ़ने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी आप जेआरएफ को जो है कई बार अपीयर करते हैं। और एक बात सोच के जरा देखिए कि अगर आपने एक बार जेआरएफ क्वालिफाई कर लिया है तो आपने खुद को प्रूफ तो कर लिया है कि आप जेआरएफ क्वालिफाई कर सकते हैं। और अगर आप दोबारा जेआरएफ अपीयर नहीं करते, आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैंने एक बार कर लिया या मैंने रीअपियर कर लिया तो क्या मैंने सारे बच्चे की सीट खा ली। It's not about सारे बच्चे, लेकिन ऐसे एक एक करके अगर सौ लोग भी रीअपियर होते हैं एग्जाम में, सो अगर कहीं ना कहीं जो है अगर सौ लोग भी जो है एग्जाम को रीअपियर करते हैं और सौ लोग जो है क्वालिफाई करते हैं, तो आप सोचिए कि सौ डिजर्विंग कैंडिडेट जिनको सीट्स मिल सकती थी उनको सीट्स नहीं मिल पाएंगी। और आप एक तरीके से देखिए तो आपने क्वालिफाई करने के बाद उस सर्टिफिकेट का कोई यूज़ नहीं किया, लेकिन जो डिजर्विंग कैंडिडेट है शायद उस सर्टिफिकेट का जो है यूज़ करता और यूज़ करने के बाद शायद उसके पैंतीस हज़ार जो भी फेलोशिप हाइक के बाद उसको अमाउंट मिल रहा है वो मिल सकता था। आप एक्चुअली अगर डीप सिनारियो में इसको देखें तो आप कहीं ना कहीं कहते हैं क्या मैं सीट खा रहा हूँ? आप सिर्फ सीट नहीं खा रहे हैं, आप जो है उसका फेलोशिप भी खा रहे हैं। और किसी पर्सन का नहीं है, एक जनरल ह्यूमैनिटी के तौर पे देखिए कि आपने अपने आप को प्रूव कर दिया, लेकिन दोबारा फिर अपीयर होने की ज़रूरत क्या है। मैं सिर्फ एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं कोई मे बी मेरी बात से कई लोग जो है एग्री ना करें, किसी के सेंटिमेंट्स भी आहत हो सकते हैं कि आप क्यों बोल रहे हैं, क्यों जो है ये चीज़ कर रहे हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूँ कि इंसानियत के तौर पर देखिए कि आप एक बार क्वालिफाई कर चुके हैं तो दोबारा इसकी ज़रूरत नहीं है, दोबारा प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, दोबारा रैंक का कोई मतलब नहीं है, तो क्यों जो है रीअपियर होना। कॉन्ग्रेचुलेशंस तो मैं बोल ही चुका हूँ और आप लोग जो है CSIR कर ही चुके हो जेआरएफ बेसिक तौर पे। लेकिन अब सवाल आता है, जैसा मैंने थर्टी फाइव थाउजेंड की बात करी तो आपके रीअपियर होने की वजह से एक स्टूडेंट का थर्टी फाइव थाउजेंड जो है वो नहीं मिल पा रहा। थर्टी सिक्स थाउजेंड जो भी आप यहाँ पे अगर मेंशन करें, थर्टी वन से सिक्स थाउजेंड के आसपास इंप्रूव हुआ है, तो जो फेलोशिप हाइक के हिसाब से जो है मिल रहा है उसकी मैं बात करूँ तो।
उसी तरीके से ऐसे सौ लोग हैं तो सौ लोगों की सीट्स जो है वो चली गई। और एक डिजर्विंग या कई सारे डिजर्विंग कैंडिडेट जो कि दो तीन सालों या चार सालों से तैयारी करे कुछ मार्क्स से रह जाते। आखिर इसका क्या ही मतलब है? तो इस बात को समझने की कोशिश करिए कि जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि आपके C S I R reappear होने से आप किसी को भी जब भी बताएंगे तो आप यही कहेंगे आप जे आर एफ क्वालिफाइड है। कोई आपसे कभी ये नहीं पूछता कितनी बार। तो आप ये किस के ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए करते हैं, समझ में नहीं आता। रैंक का कोई मतलब होता नहीं है। CSIR में एस पी एम फेलोशिप वाले रैंक को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे रैंक चाहे सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ हो, कोई मतलब नहीं है, सबको फेलोशिप वही मिलती है, सारी फैसिलिटीज़ वही मिलती है। फिर आपको रैंक इंप्रूव करने की ज़रूरत क्यों है? खुद को प्रूव करना क्यों है? जब आप एक बार खुद को प्रूव कर चुके तो ये रीचेक करने की ज़रूरत क्या है? एक तरीका आप अपना सकते हैं कि अगर आपको क्वेश्चन पेपर जानना है तो कई सारे यूट्यूबर्स या कई सारे जो है टीचर्स जो है जाते हैं एग्जाम में बैठते जरूर हैं लेकिन वो मार्क नहीं करते हैं आंसर को, ताकि किसी का सीट नुकसान हो। तो आप क्वेश्चन को अगर रीड आउट करना है, समझना है, तो जाइए चेक करिए कि मुझे आता है कि नहीं आता। आप रफ कॉपी पे लिख के खुद को आकलन कर लीजिए कि आपको आता है कि नहीं आता। ये किसी की सीट को जो है ऑक्यूपाई करके करना ही क्यों ज़रूरी है? इस बात को समझिए कि हम ये करना एक बेहतर अप्रोच नहीं है। और अगर मेरी इस बात को आप समझ पाएंगे और अगर ये आगे से थोड़ा सा मत, ध्यान रखेंगे तो कई सारे ऐसे डिजर्विंग कैंडिडेट्स हैं जो अपने सपनों तक पहुंच सकते हैं, जिनका पैशन भी रिसर्च है, सिर्फ जे आर एफ सर्टिफिकेट को कलेक्ट करना नहीं है। एंड साथ ही में जो है CSIR आपको रिस्ट्रिक्ट नहीं करता, ये मैं जानता हूँ, और मैं भी आपको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप जो है CSIR को रीअपियर अगर कर रहे हैं आफ्टर क्वालिफाइंग JRF तो this is not a good move, ये एक अच्छा मूव नहीं है। आप खुद को प्रूव कर चुके हैं और ये बहुत अच्छी बात है। बाकी स्टूडेंट्स को जो है अपीयर होने दीजिए, उनको मोटिवेट करिए कि वो जो है अपीयर हो और वो क्वालिफाई करके शायद आपके जो 35,000 का सर्टिफिकेट आप लेके डस्टबिन में डाल देंगे, वो किसी के family conditions, financial conditions, mental status और शायद उसके 3-4 सालों की मेहनत से लेके उसका कॉन्फिडेंस सब कुछ बूस्ट कर सकता है। आपको नहीं पता कौन सा लर्नर किस फैमिली कंडीशंस और किस बैकग्राउंड से जो है वो सफ़र कर रहा है। इस सिनारियो से ज़रा सोच के देखिए। अगर आपको मेरी बात सही लगी है तो ये और लोगों तक पहुंचाइए जिनके लिए जो है ये हेल्प कर सकता है। और अगर आपको मेरी बात समझ में आ गई है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और ये उन लोगों तक पहुंचाइए जो समझे और JRF qualify करने के बाद दोबारा दोबारा अपीयर होने का ना सोचे। बिल्कुल एक once again congratulations to all qualified learners जिन्होंने JRF qualify किया है। एंड मेरी बात को इतने ध्यान से सुनने के लिए तहे दिल से शुक्रिया। बात समझ में आई तो पहुंचाइए सभी लोगों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.